नमस्कार। रिखा प२्वार्स कीचन में आपका स्वागत हैator गेहों के आटे से बनीवी हर चीज कहाने में टेस्टी होने की साथ हिली भी होती है तो चलिए आज हम गेहों के हाठे के सेmost बनाते हैं, जो खाने में इतने सौफट हैं, कि Rafael Can evaluated as many घी की पिगलावा नहीं होना चाहिए तो इस सरीकिशे रूमसीמתरेचर का गीर मैं मिलेना है तो कि अभस में एक कटोरी PCV चीनी डाल देंगे जिस कटोरी के नाप से मैंने गी लिया था उसी के नाप से मैंने चीनी लिए packaging कम करूंब कर सकते हैं चीनी की मात्रा कम कर सकते ह। तो पेंला हुआ अच्छी से mix कर लेंगे। आप चाहिए थो से हाथ से चमसरी mix कर सकते हैं। थोड़ी दिर हम इसे तरश पात रहेंगे ताकि चीनी गी में अच्छी से mix हो जाएगी। तो आप देखे थोड़ी देल में चीनी घी में अच्छे से मिक्स हो गई है तो आप इसे विस्कर के यल्प से फैट लेंगे इसे फेट तो मुझे करीब साथ मिनिट हो चुके हैं और आप देखें कितना फ्लप्पी हो चुका है तो अब हम एक चन्नी ले लेते हैं और उसमें डाल देते हैं एक कटोरी गेम काटा और एक चुटकी नमप और इसे छान लेंगे अब हम याँ पर एक कटोरी बेसन लेंगे लेकिन इसमें से तीन टेबल स्पून बेसन निकाल लेंगे यानिकी एक कटोरी में तीन टेबल स्पून बेसन कम करेंगे आप चाहे तो 3 टेबल स्पुन बेसं पहले कम कर सकते हैं लेकिन मुझे मेजर्मेंट दिखाना था इस तरीके से आपको बता है और यही तीन टेबल स्पुन हम इसमें डाल देंगे मेदा इसलिए जाल देंगे थोड़ा सा इलाइची पॉडर और दो छोटी चंच नायलका बुरा अब हम इस अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि यहां पर चमबच की हिल्प इससे अक्छे से मिक्स कर लिया हैं तो आव इसका हाथ से दो तेयार कर लेंगे लेकिन हम इसे भिलकुल हलकही हातों से इसका डो बनाएंगे अ हमऄ सरते हाथ से इनिने मिक्स कर लेंगे इसे घूठने की ज़रूत नहीं है तो इस तरीके से हाथों से हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है तो अब मैं इसमें एक छोटी चमच चीनी डाल रही हूं और इस तरीके से इसे मिला करके और एक डो की तरह सुन्कार बना लेंगें तो इस तरीके से अच्छे मिक्स करके और हम लगना भूफू टैयार हमें इसे मिलाच प्लइट नहीं है तो इसके हम याप पार प्लेट हम आ fed लगए और इस पर थोड़ा सखी लगा लेंगें अगर आपके पास बट्रेपर नहीं है तो आप कोई भी इतर बहुत बैकिंग ट्रेपर नगांे के बार बैकिंग ट्रेपर वहीज ग्यिशाट लगा लेगे या चुछ से लिए हम एक छोटा सा इस्सा लेंगे और इस से बिल्कुर हट हम के इस तरह के से लेकर के और एक पेड़े का शेप दे देगे इस तरही के से और इस प्लेट पर रख देंगे हमने यह पर कुछ बना करके रेडी कर के लिए हैं तब हम इसे हलके से उंगली से बीज में प्रेस कर देंगे और इसके उपर थोड़े सी पिश्टा डाल करके निगाये निश्ट कर लेंगे कि अगर आपको लगे कि ये थोड़े गीले होने लगे हैं कि गर्मी के वज़े से घी पिकलने लगता है तो आप इसे थोड़े देल के लिए फ्रीज में रख दीजिए और इसके बाद आप इसे बैग कीजिए अब इसे भी बीच में से इस तरीके से प्रेस कर देंगे तो हमारे ये बिस्कुट भी तयार हो गए है चलिए अब हम इन्हें बेक कर लेते हैं तो अब हम गेस को पेंट चड़ा कर इसे 10 मिनिट के लिए प्री हीट होने के लिए रख देंगे इधर हम माइक्रोय में कन्वेक्शन मॉड ओन करके 180 डिक्री सेल्सियस पर 10 मिनिट के तो अब हम ये प्लेट भी रख देंगे जो कि हमने पहले से त्लाइक रखी थी और इसे डख करके करीब 12 मिनिट तक बेक होने देंगे गेस के आज हम बिल्कुल दीमी कर लेंगे और दीमी आज पर यह मैंने प्री हीट हो चुका है तो अब हम लो रेक पर ये ट्रे रख दे होने के लिए रख देंगे 15 मिनिट बाद हमने चेक दरेंगे अधिक 12 मिनिट होने वाले हैं और आप देखिए बिस्कित अच्छे से पूल चुके हैं तो अब हम इसे ढख करके और गेस बंद कर देंगे और पांच मिट तक हम इस तरीकेसी से पेन में रख देंगे ताकि यह और अच्छे से बेख हो जाएंगे अधि करें वह इस टॉक कर लेंगे तो अब हम इस ट्रे को भाण निकाल लेंगे परइब पांच से साथ मिनिट बार हम इस प्लेट को भी निकाल लेंगे कि मिल ठेटा उस्टों सकते हैं और आप देख सकते हैं ऑं में थोड़ा सा कलर एल इसी में कुए अंतर नहीं कि इस सकते कि इस हुए कि थोड़ा थंडा होने के बाद हमने एक प्लेट में निकाल लेंगे और जो विस्कित हमने पेन में तैयार किये थे वह बहुत अच्छे से फुले हैं कि अंदर से बहुत अच्छे से बेक हुए है मैं आपको तोड़कर भी दिखा रहती हूं देखिये कितने अच्छे से तू अगर इनका कलर नीचे से थोड़ा डार का गया है तो आप चापू से थोड़ा सा हटा लीजिए बाकि टेस्ट इनका दोनों का बहुत अच्छा है तो आशा करती हूं कि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंदाई होगी इसे लाइक किजिए शेयर किजिए और मेरे चैनल को पुलिए थेंक यू